हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं समर और आप देख रहे हैं SAMAR COMPUTER KNOWLEDGE। दोस्तों आज का टॉपिक है AGP। तो आज का पहला क्वेश्चन है व्हाट इज AGP, यानी AGP kya hai। AGP stands for accelerated graphics port, यानी AGP का जो फुल फॉर्म है वो है accelerated graphics port. AGP is an advance port designed for video cards and 3D accelerators, यानी AGP जो है वो एक एडवांस पोर्ट होता है जिसे वीडियो कार्ड्स और 3D एक्सेलरेटर्स के लिए डिजाइन किया गया है। मतलब AGP पोर्ट जो है वो इसी तरह से दिखता है और एक computer की मदरबोर्ड में रहता है। It was initially intended to replace video card connectors of the PCI kind, यानी AGP का जो प्रारंभ में उद्देश्य था वो था जो PCI video card connectors है उसको बदलना, मतलब PCI video cards connector को बदल करके AGP को लाना। AGP is a point to point channel that is used for high speed video output, यानी AGP जो है वो एक पॉइंट टू पॉइंट चैनल है जिसे तेज गति वीडियो आउटपुट में यूज किया जाता है। This port is used to connect graphics cards to a computer's motherboard, यानी AGP पोर्ट जो है वो ग्राफिक्स कार्ड को computer की मदरबोर्ड में कनेक्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। It increases the speed at which machines can render graphics while using the system's resources more efficiently, यानी ये उस गति को बढ़ाता है जिस पर मशीन सिस्टम रिसोर्स को अधिक कुशलता से उपयोग करते हुए ग्राफिक्स को प्रस्तुत कर सकता है। The primary purpose of an AGP is to convey 3D images much more smoothly than is possible on a regular PC, यानी AGP का जो प्राथमिक उद्देश्य है वो है रेगुलर PC, मतलब जो रेगुलर पर्सनल computer होते हैं उसमें बहुत ही स्मूथली 3D इमेज को दिखाना। तो ये था AGP kya hai। उसके बाद अगला क्वेश्चन हिस्टोरी ऑफ AGP, यानी AGP का क्या हिस्टोरी है। The AGP was developed by Intel in August 1997 and was launched in Socket 7 Intel P5 Pentium and Slot 1 P6 Pentium 2 processors, यानी AGP जो है उसे इंटेल ने अगस्त 1997 पर डेवलप्ड किया गया है और इसे सॉकेट 7 इंटेल P5 Pentium और स्लॉट 1 P6 Pentium 2 प्रोसेसर में लॉन्च किया गया था। तो ये था हिस्टोरी ऑफ AGP। उसके बाद अगला क्वेश्चन वर्सन्स ऑफ AGP, यानी AGP का क्या क्या वर्सन्स होते हैं। There are 3 versions of AGP, मतलब AGP का 3 वर्सन्स होते हैं। पहला है AGP 1.0, it was introduced in August 1997, यानी जो AGP 1.0 है उसे अगस्त 1997 पर इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। Its clock speed is 66 megahertz.
मतलब AGP 1.0 का जो क्लॉक स्पीड है वो है 66 मेगाहर्ट्ज और its data transfer rate is 266 Mbps and 533 Mbps और AGP 1.0 का जो डाटा ट्रांसफ़र रेट है वो है 266 Mbps और 533 Mbps। तो ये था AGP 1.0। उसके बाद है AGP 2.0। It was introduced in May 1998, यानी AGP 2.0 को मई 1998 में इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। Its clock speed is 66 megahertz, यानी AGP 2.0 का भी क्लॉक स्पीड 66 मेगाहर्ट्ज है और its data transfer rate is 1066 Mbps और AGP 2.0 का जो डाटा ट्रांसफ़र रेट है वो है 1066 Mbps। उसके बाद है AGP 3.0। It was introduced in November 2000, यानी AGP 3.0 को नवंबर 2000 पर इंट्रोड्यूस्ड किया गया था और its clock speed is 66 megahertz, यानी AGP 3.0 का भी क्लॉक स्पीड 66 मेगाहर्ट्ज है और its data transfer rate is 2133 Mbps और AGP का जो डाटा ट्रांसफ़र रेट है वो सबसे ज़्यादा है 2133 Mbps। तो ये था वर्सन्स ऑफ AGP। उसके बाद अगला क्वेश्चन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ AGP, यानी AGP की क्या क्या विशेषता है। तो पहला पॉइंट है it has high quality and very fast performance, यानी AGP का जो परफॉर्मेंस है वो हाई क्वालिटी और बहुत तेज है। उसके बाद अगला point the primary memory of the computer is directly accessible, यानी AGP में computer की जो प्राइमरी मेमोरी है उसे डायरेक्टली एक्सेस किया जा सकता है। उसके बाद अगला point it connects to the CPU and operates at the speed of the processor bus, यानी AGP को पहले CPU में कनेक्ट किया जाता है, उसके बाद वो प्रोसेसर बस की स्पीड में काम करता है। उसके बाद अगला point it sends video information more quickly to the card for processing, यानी AGP प्रोसेसिंग के लिए कार्ड को बहुत ही तेज गति से वीडियो इन्फॉर्मेशन को सेंड करता है। उसके बाद अगला point it uses the main memory to hold three D images, यानी AGP थ्री डी इमेजेस को रखने के लिए मेन मेमोरी का यूज करता है। उसके बाद अगला point it offers pipelining and side band addressing H two O H for the graphics card to access texture maps stored in system memory directly, यानी graphics card directly system memory में स्टोर किए गए जो टेक्सचर मैप्स है उसे एक्सेस करने के लिए दो तरीका होते हैं, एक होता है पाइपलाइनिंग एड्रेसिंग, दूसरा होता है साइड बैंड एड्रेसिंग। उसके बाद अगला point the port is identified by its brown colour, यानी जो AGP पोर्ट होता है उसका जो रंग होता है वो होता है ब्राउन कलर। तो मदरबोर्ड में जो ब्राउन कलर की पोर्ट होता है वो होता है AGP पोर्ट। तो ये था कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ AGP। उसके बाद अगला क्वेश्चन एडवांटेजेस ऑफ AGP, यानी AGP का क्या क्या फ़ायदा है। तो पहला पॉइंट है texture maps of countless sizes, levels of details and realism can be used, यानी इसमें अनगिनत साइजेस, डिटेल्स की स्तर और रियलिज्म को टेक्सचर मैप में यूज किया जाता है। उसके बाद अगला point, three D applications will function more quickly, यानी computer सिस्टम में AGP रहने पर जो थ्री डी एप्लीकेशंस होते हैं वो बहुत ही तेज गति से काम कर सकता है। उसके बाद अगला point, video traffic will flow smoothly to the user screen across the AGP bus, यानी AGP बस रहने पर यूजर की स्क्रीन में जो वीडियो ट्रैफिक है वो बहुत ही स्मूथली फ्लो करता है। उसके बाद अगला point, AGP assist OEMs in keeping costs under control for new PC designs by reducing the requirement for video RAM, यानी AGP वीडियो रैम की जो रिक्वायरमेंट है उसे कम करके नए पीसी डिजाइन के लिए जो भी खर्चा होगा उसे कंट्रोल में रखने के लिए OEMs मतलब ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर सहायता करता है। उसके बाद अगला point, systems will operate more steadily by removing graphics and video traffic from the PCI bus, यानी पीसीआई बस से ग्राफिक्स को और वीडियो ट्रैफिक को रिमूव करने पर सिस्टम्स बहुत तेज़ी से काम करता है। मतलब कोई भी computer सिस्टम में जो पीसीआई बस के ग्राफिक्स और वीडियो ट्रैफिक होते हैं उसे रिमूव करके AGP बस को लगाने पर जो computer सिस्टम है वो बहुत ही तेज़ गति से काम करता है। तो ये था कुछ एडवांटेजेस ऑफ AGP। उसके बाद अगला क्वेश्चन, डिसएडवांटेजेस ऑफ AGP, यानी AGP का क्या क्या नुकसान है। तो पहला पॉइंट है data transfer rate is slow, यानी AGP का जो डाटा ट्रांसफ़र रेट है वो स्लो है। उसके बाद अगला point, AGP is an older technology that has been largely replaced by newer interfaces such as PCI Express which provides faster and more reliable performance, यानी AGP जो है वो पुरानी टेक्निक है, उसको रिप्लेस करके पीसीआई एक्सप्रेस को एक नए इंटरफेस के रूप में यूज किया जाता है और पीसीआई एक्सप्रेस जो है वो तेज गति और ज़्यादा रिलायबल परफॉर्मेंस प्रदान करता है। उसके बाद अगला पॉइंट लैक ऑफ सपोर्ट, यानी AGP में सपोर्ट की कमी है। उसके बाद अगला point, AGP video cards consume more power, यानी AGP जो वीडियो कार्ड्स होते हैं वो ज़्यादा पावर कंज्यूम करते हैं। उसके बाद अगला point, AGP video cards can generate a significant amount of heat, यानी AGP वीडियो कार्ड्स एक महत्वपूर्ण मात्रा में हीट भी जनरेट करता है। तो ये था कुछ डिसएडवांटेजेस ऑफ AGP। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों आप पीसीआई क्या है जानना चाहते हो तो एंड स्क्रीन पर लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक करना, और पीसीआई एक्सप्रेस क्या है जानना चाहते हो तो एंड स्क्रीन पर राइट वाली वीडियो पर क्लिक करना, और ऐसे ही Computer knowledge बढ़ाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।